सो बच्चा पार्टी, हम पढ़ रहे थे पीपल एज रिसोर्स इकोनॉमिक्स का सेकंड चैप्टर क्लास 9 से। आज इस चैप्टर को खत्म करना है क्योंकि बहुत ही छोटे-छोटे टॉपिक बचे हैं। लास्ट लेक्चर में हमने क्या किया था? लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन, उसको कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो सबसे पहला सेगमेंट उसमें हमने देखा था कि एजुकेशन को इंप्रूव करके आप क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन बढ़ा सकते हो ना, ह्यूमन कैपिटल की। नाउ फिर हमने ये भी देखा था कि स्टेप्स क्या लिए गए थे गवर्नमेंट के थ्रू, कैसे, अ, जो एस्टेब्लिश करने के लिए फोर कुछ हमारे पास में स्पेसिफिकेशंस थे, वी हैव अडॉप्टेड, एंड कौन सी स्ट्रेटजी फॉलो की गई थी इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान में। Now it's a time for next base, और ये जो नेक्स्ट बेस है ये बेसिकली डिपेंड करता है हेल्थ के ऊपर। मतलब जो पहला पॉइंट था क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन इंप्रूव करने के लिए, that was education, and now we are talking about the second base. यहां पर सेकंड बेस है हेल्थ। अब भाई तुम जानते हो कि हेल्थ का क्या एस्पेक्ट है, हेल्थ का क्या इंपॉर्टेंस है। एक हेल्दी पर्सन कई सारी ऐसी चीजें कर सकता है जो कि शायद नेशन के लिए आगे चल के असेट क्रिएट करे, लेकिन अगर अनहेल्दी पीपल है तो वो हमेशा लाइबिलिटी बन के रहेगा। यहां पर भी वही चीज बताई गई है कि हमेशा अगर किसी पर्सन की हेल्थ को जब आप मेजर करते हो तो उस पर्सन के बारे में आप रियलाइज कर सकते हो कि उसकी क्या पोटेंशियल्स हैं एंड क्या एबिलिटीज हैं। क्योंकि, अ, ऑब्वियसली जब कोई हेल्दी पर्सन है तो उसकी एबिलिटीज वो मतलब पता कर पाएगा, साथ ही साथ एबिलिटी, कैपेसिटी, पोटेंशियल, ऑल सारी चीजें वो पता कर लेता है, और ऐसे में वो कभी भी लाइबिलिटी नहीं बनता। लेकिन अनहेल्दी पर्सन है तो लाइबिलिटी बनेगा हमेशा किसी भी नेशन के लिए। जैसे इमेजिन कीजिए अगर कोई भी पर्सन है, ऐसा होना नहीं चाहिए किसी के साथ, बट अगर उसके कुछ हैंडीकैप हो जाता है वो, या फिर किसी तरीके से वो फिजिकली वीक हो जाता है या डिसेबल्ड हो जाता है या स्पेशल आप कह सकते हो कोई केस होता है, तो ऐसे में वो पर्सन देश के लिए लाइबिलिटी बन जाएगा। हालांकि ऐसा नहीं कह सकते हैं अपन कि वो असेट्स नहीं बन सकते, बट मैक्सिमम जो लोग होते हैं अगर वो अपनी कमजोरी को ताकत बनाते हैं तो वो असेट में कन्वर्ट कर देते हैं उसको, बट मैक्सिमम ऐसा नहीं हो पाता। तो कहीं ना कहीं वो वीकर सेक्शन देश के लिए लाइबिलिटी बनता है, पहले ऑर्गेनाइजेशन के लिए फिर नेशन के लिए। तो यहां पर यही चीजें हैं कि अगर आप कोई हेल्दी पर्सन है, अगर आपकी हेल्थ अच्छी है, तो वो हेल्थ आपको रियलाइज करवाती है कि आपकी, आपकी क्या एबिलिटीज हैं, क्या पोटेंशियल है। साथ ही साथ हेल्थ का मतलब ये नहीं है, health does not mean survival only. Health का मतलब केवल ये नहीं होता कि आप सर्वाइवल पोजीशन पर हो, जबकि हेल्थ का मतलब केवल फिजिकल फिटनेस से भी नहीं होता। हेल्थ का मतलब होता है कि you are healthy with mind, you are healthy through economy, you are healthy in social order. मतलब आप ये मान सकते हो इकोनॉमी में भी आपके पास में इतना है कि आपकी जो कैपेबिलिटीज़ हैं उसके हिसाब से, उसकी नीड के हिसाब से जो भी आप गेन कर रहे हो वो सफिशिएंट है। सोशल ऑर्डर आपका बहुत अच्छा है, आप जहाँ पर भी रहते हो वहाँ आपकी रेस्पेक्ट है, डिग्निटी आपकी है। साथ ही साथ हेल्थ तो आएगा, फिजिकल मैटर तो करेगा ही, तो केवल फिजिकल मैटर नहीं करता, केवल सर्वाइवल मैटर नहीं करता, इन सब चीज़ों को भी अच्छी हेल्थ में, अ, एड ऑन किया गया है। A good health increases the efficiency and learning capacity of the workers. अगर अच्छी हेल्थ है, अच्छी हेल्थ है तो उसका दिमाग अच्छा होगा। अगर अच्छा हार्ट है, दिमाग अच्छा है, तो अल्टीमेटली वो ग्रो करता है अपने आप को। तो यहाँ पर भी वही कहा है कि अगर आपकी हेल्थ अच्छी है तो आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी हमेशा, and with a good efficiency you will have the learning capacity. कई बार आप देखोगे ना कि जो चोर होगा उसको आप सुधारना चाहोगे तो वो सुधरेगा नहीं जल्दी से। तो इसने वही कहा कि अगर कोई पर्सन हेल्दी है, अगर उसका दिमाग सही है, अगर वो सही ट्रैक पर है, तो उसको अगर आप सुधारना चाहो, उसको कुछ सिखाना चाहो तो वो सीख सकते हैं। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हमारा जो ब्रेन होता है वो, मतलब आप ये मान सकते हो थक चुका होता है। क्यों? क्योंकि वो हेल्दी नहीं रहता, कई सारी चीज़ें चल रही होती है। एक छोटा सा बच्चा होता है उसका ब्रेन बहुत हेल्दी होता है, तो ऐसे में क्या करता है वो चीज़ों को जल्दी जल्दी सीखता है, सारी चीज़ें सीख जाता है। इवन जो चीज़ उसको बोलनी नहीं आती वो बोलना भी सीख जाता है, चलना भी सीख जाता है। तो ऐसे में अगर ब्रेन हेल्थ आपका अच्छा होता है तो फॉर श्योर आपकी एफिशिएंसी, आपकी एबिलिटीज़, ये सारी चीज़ें इंप्रूव करती हैं। तो सेकेंड पोजीशन हमारे लिए यही था कि क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन को आप एक तो एजुकेशन के थ्रू बढ़ा सकते हो और उसकी अच्छी हेल्थ के थ्रू भी कहीं ना कहीं उसकी जो क्वालिटी होती है उसको आप इंप्रूव कर सकते हो। क्योंकि हम जानते हैं अब कि अगर अच्छी हेल्थ आपके पास में है तो you can realise your potentials, you can realise your abilities, and अगर ऐसा है तो फॉर श्योर आप देश के लिए असेट्स का काम करेंगे, ना कि लाइबिलिटी का। देखिए और आगे इसमें क्या बताया गया है कि नेशनल हेल्थ पॉलिसीज बनाई गई, जैसे एजुकेशन पॉलिसीज बनाई थी ना, तो नेशनल हेल्थ पॉलिसीज बनाई गई थी और इसके अंदर कुछ चीज़ें एड ऑन की गई थी, कुछ एलिमेंट्स इसमें एड ऑन किए गए थे और इसके कुछ अचीवमेंट्स भी थे जिनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो करें शुरू। देखिए, सो सबसे पहले क्या एम किया गया था नेशनल हेल्थ पॉलिसी के अंदर? सबसे पहले एम किया गया कि इंप्रूव करेंगे एक्सेसिबिलिटी ऑफ हेल्थ केयर, कि सभी को हेल्थ केयर मिल सके, फैमिलीज को मिल सके, इंडिविजुअल्स को मिल सके, इवन न्यूट्रिशियस जो फूड है वो उन सब लोगों को मिले जो कि अंडर प्रिविलेज्ड हैं, ठीक है, जो बैकवर्ड सेक्शन होता है, जो गरीब हैं, उनको एटलीस्ट न्यूट्रिशियस फूड मिले और फैमिली वेलफेयर हो, उस चीज़ को आप ऐसे इंक्लूड कर सकते हो कि नेशनल हेल्थ पॉलिसी ने इन सब चीज़ों को एक्सेस इनका कर सकें लोग, इस चीज़ के लिए काफ़ी काम किया। इंडिया के अंदर बिल्ड किया गया एक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बड़े पैमाने पर, क्योंकि हम जानते हैं कि जो मैन पावर है वो ज़रूरत होगी उस मैन पावर की प्राइमरी सेक्टर में, सेकेंडरी सेक्टर में, टर्शियरी सेक्टर में, जब और साथ ही साथ गवर्नमेंट में भी, साथ ही साथ प्राइवेट सेक्टर में भी। तो अगर लोग अच्छे नहीं हैं, उनकी हेल्थ अच्छी नहीं है, तो फॉर श्योर ये जो सेक्टर्स हैं जो हम पढ़ के आए ना अभी इकोनॉमिक सेक्टर में, इकोनॉमिक एक्टिविटीज में, तो इन सारे सेक्टर्स में लोगों की कमी हो जाएगी। तो इस कारण से बहुत बड़े पैमाने पर अलग-अलग हेल्थ केयर सेंटर्स ओपन किए गए, रन किए गए गवर्नमेंट के थ्रू। एंड इसका मेन मकसद यही था कि लोगों को चाहे वैक्सीनेशन लगा करके प्रिक्योर करना हो, चाहे पहले से उनको अवेयर करना हो कि किस माहौल में उनको रहना है, या फिर कई और चीज़ें जिसके थ्रू लोग समझ सकें कि जो भी चीज़ें हो रही हैं कि किस हद तक वो चीज़ें सही हैं, ठीक है। तो ऐसे मान के चलें आप, कई सारे मेजरमेंट हमने अडॉप्ट किए एंड दे गेट सक्सीडेड, वो सारी सारी चीज़ें जो थी वो सक्सेसफुल हुई और उसके कारण से कुछ चीज़ें हुई। क्या देखो इसके अचीवमेंट्स क्या है। Now we are discussing about achievements कि जो लाइफ एक्सपेक्टेंसीज थी, कोई पर्सन एक एवरेज कितनी लाइफ को जीता है, इसको लाइफ एक्सपेक्टेंसी कहा जाता है। तो ऐसे में जो हमारे लाइफ एक्सपेक्टेंसीज थी वो 66 ईयर हो गई। पहले तो क्योंकि आपको पता होगा छोटी सी बीमारी भी हो जाती थी, हमारे पास उसका इलाज नहीं होता था, लोग मर जाते थे। बहुत ही पुराने टाइम में चले जाएं तब तो ज़रूर कह सकते हैं कि एक लंबे टाइम तक वो जीते थे, लेकिन, अ, सिचुएशन कुछ ऐसी हुई अपकमिंग ईयर्स में, धीरे धीरे जैसे मॉडर्नाइजेशन हुआ तो बीमारियां भी बढ़ी, और बीमारी बढ़ने से जब उनका इलाज नहीं उनको मिलता था तो वो उनकी डेथ हो जाती थी। इवन गांव देहात में जो, अ, आप कहते हो ना मेडिकल फैसिलिटीज़ का होना, वो वहाँ पर अवेलेबल नहीं होती, तो ऐसे कंडीशन में क्या होता था, वो मर जाते थे। लेकिन जैसे जैसे कुछ हमने, अ, नेशनल हेल्थ पॉलिसीज़ बनाई और उसके अंदर छोटे छोटे डिस्पेंसरीज, छोटे छोटे, अ, हेल्थ केयर सेंटर्स ओपन किए गाँव में भी इवन, और रोडों से जोड़ा सबको, तो ऐसी कंडीशन के अंदर हुआ क्या, हमारी लाइफ की जो एक्सपेक्टेंसीज हैं वो पहुंच गई कहाँ तक, 66 इयर्स तक। मतलब एवरेज एक इंसान 66 इयर्स तक तो जीता है। ये डेटा है 2011 का। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, एक बच्चे का बर्थ होता है, बर्थ होने के ये मानना कि एक साल के अंदर 1 ईयर कंप्लीट करने तक कोई बच्चा, कितने ऐसे बच्चे हैं, मतलब कितने ऐसे बच्चे हैं हजार में से जो एक साल कंप्लीट करने से पहले ही मर जाते हैं, उसको कहा जाता है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। कि कोई भी पर्सन, कोई भी बच्चा जिसने बर्थ लिया है, एक साल कंप्लीट होने से पहले ही कितने ऐसे बच्चे हैं जो मर रहे हैं, इसका रेशो होगा रेशो ओवर 1000, ठीक है। तो पहले कितने थे, 1000 में से 147 बच्चे मर जाते थे एक साल कंप्लीट होने से पहले, क्योंकि वैक्सीनेशन नहीं होता था, बहुत सारी बीमारियां लग जाती थी। बट जब हमने ऐसा कुछ पॉलिसी क्रिएट किया तो केवल ये जो नंबर था 147 से गिर करके अब कितना रह गया है, केवल 42। हालांकि देखा जाए तो 42 भी बहुत बहुत ज़्यादा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सो गवर्नमेंट इसके लिए प्लानिंग कर रही है। आज भी वैक्सीनेशन चलते हैं, आज आप देखोगे कहीं भी कभी भी कोई बच्चा बर्थ लेता है तो उसका पूरा वैक्सीनेशन चार्ट बनता है, उसको एक साल तक लगातार जो जो बीमारियां हो सकती है उसके पहले से ही वैक्सीनेशन कर दिया जाता है जिससे कि वो बच सके, ठीक है। और ऐसा होता भी है। आगे देखिए, जो क्रूड बर्थ रेट है हैव ड्रॉप्ड टू 22.1। अब देखो क्या होता है, एक होती है, एक टाइम स्पैन होता है जिसमें बच्चा पूरा मेच्योर होता है माँ के पेट में और फिर वो उसका बर्थ होता है। कई बार ऐसा भी होता है ड्यू टू सम थिंग्स, कुछ चीज़ों के कारण से प्री डिलीवरी हो जाती है, प्री मेच्योर डिलीवरी जिसको अपन कहते हैं। तो ऐसी अगर कोई डिलीवरी है, प्री मेच्योर डिलीवरी है, तो उस टाइम पर बच्चे को बचाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इसने कहा कि ऐसी कितने बच्चे हैं जो पूरा टाइम स्पेन जो उनका नौ महीने का होता है उससे पहले ही बर्थ लेते हैं और उसके बाद में वो हेल्दी रहते हैं। तो ऐसे में प्रोबेबिलिटी कम होती है कि वो हेल्दी रहें क्योंकि प्री मेच्योर होते हैं। तो इसने कहा कि जो क्रूड बर्थ है हमारे यहाँ पे, उसकी जो रेट थी वो 22% तक आ गई। ठीक है, मतलब लगभग लगभग ऐसा है कि सिचुएशन रही 22.1% तक ही। अब वो मतलब ये पहले काफ़ी ज़्यादा हुआ करती थी, तो अभी 22.1 तक ही 2011 के डेटा के हिसाब से, मतलब बच्चे जो अब बर्थ लेते हैं लगभग लगभग वो मेच्योर ही होते हैं। ठीक है, लगभग नाइन्थ मंथ का जो इनका पीरियड होता है उसको पूरा करके। डेथ रेट की बात करें तो ये भी सेवन परसेंट तक कम आई है during the same duration of time, सात परसेंट तक ये कम हो गया। इतनी अच्छी हेल्थ केयर फैसिलिटी है कि मरे हुए को भी जिंदा कर देते हैं कई बार तो। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि इतनी अच्छी फैसिलिटीज़ हमारे यहाँ हो गई है कि हर एक गांव में अच्छा मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल अवेलेबल है, तो वहाँ पर जो क्रिटिकल केसेस होते हैं जिनको आप दूर ले जा करके ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हो ड्यूरिंग द वे, वो हो सकता है उनकी डेथ हो जाए, तो अब ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं होता। हर बड़ी सिटी, हर गांव के अंदर आजकल इस तरह की फैसिलिटी अवेलेबल है और twenty four hour. Okay, so death rate भी इसके कारण से क्या हुआ है, करीबन सेवन टाइम्स गिर गई है, down to seven during the same duration of time, मतलब केवल सात परसेंट तक आ गई है अभी डेथ रेट जो है हमारी वो सेवन परसेंट तक आ गई है। ओके, समझ में आ गया, सेम टाइम 2011 तक का। सो ये सारे वो फैक्टर्स थे जो कि इंडिकेट करते हैं कि हमारे यहाँ हेल्थ केयर जो है वो लगातार अच्छा कर रहा है and no doubt it has given us a good way जिससे कि हम अपने आप को डेवलप कह सकते हैं। धीरे धीरे कुछ ऐसी कंडीशंस बन रही है जहाँ पे हेल्थ हमारी अच्छी होती जा रही है एंड नेशन कहीं ना कहीं इसका बेनिफिट क्या कर रहा है, ग्रैब कर रहा है। चलिए आगे देखते हैं क्या है। सो, दो पॉलिसी के बेसिस पे आपने क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन तो बढ़ा दिया, अच्छी एजुकेशन उनको दे दी और अच्छा आपने हेल्थ केयर उनको दे दिया, बट उसके बावजूद भी कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं जिनके कारण से they people can not get the jobs. Condition क्या है, आपने क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन अच्छी कर दी, बढ़ा दी पॉपुलेशन की quality, but still they are unproductive, क्योंकि वो कुछ गेन नहीं कर पा रहे हैं, वो कुछ प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, उनका पार्टिसिपेशन नहीं हो पा रहा है। तो पार्टिसिपेशन क्यों नहीं हो पा रहा है, उसके पीछे का जो कॉज होता है वो होता है अनएम्प्लॉयमेंट। ड्यू टू अनएम्प्लॉयमेंट ये जो क्वालिटी आपने बढ़ाई है इसका कोई यूज नहीं निकलता। क्यों नहीं निकलता, हम पहले तो ये समझते हैं अनएम्प्लॉयमेंट क्या है, फिर ये बताता हूं क्यों नहीं निकलेगा। देखिए भैया, इसने कहा कि अनएम्प्लॉयमेंट एक ऐसी कंडीशन होती है जो लोगों को कहीं ना कहीं जिनकी इच्छा है काम करने की बट बेरोजगार होने रख दे। समझिए कि जो लोग काम करना चाहते हैं एट द गोइंग वेजेस, जो भी वेजेस चल रही हैं, हर एक टाइम के अंदर वेजेस में फ्लक्चुएशन होता है, कम ज्यादा होती रहती है, ज्यादा ही होती है हालांकि, तो जो वेजेस चल रही हैं, जिस, जिस काम की जितनी सैलरीज तय की गई है, जितना वेजेस तय किया गया है, उस पे उनको काम करने की इच्छा है, but they can not find the job, लेकिन जब उनको जॉब ना मिले तो such situation is called unemployment. So unemployment is a set to exist when the people who are willing to work at the going wages but cannot find the jobs. ठीक है, तो जो काम करना चाहें उस लेवल पे, जिस लेवल पे उनको मिल रहा है काम, बट कंडीशन कुछ ऐसी हो जाए कि उसको वो ग्रैब ना कर पाए। ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट एक ऐसी कंडीशन होगी जहां पे जिस भी वैल्यू पर, जिस भी काम के बदले में जो पैसा दिया जा रहा है, जो रेट्स हैं, उसके हिसाब से वो काम करना तो चाह रहे हैं बट उनको जॉब नहीं मिल पा रही है, तो उसको अनएम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। बेरोजगारी हिंदी में कहते हैं, तुम जानते ही होंगे। ऐसे में कई बार क्या होता है, हमें लगता है सामने वाला अर्न कर रहा है, बट उसके अंदर भी कई सारी चीजें ऐसी हो सकती है, डिफरेंट टाइप की अनएम्प्लॉयमेंट है जिसके बिहाफ पे आप उसको जज कर सकते हो कि ही इज एम्प्लॉयड और ही इज अनएम्प्लॉयड. ठीक है, तो कैसे होंगे, कितने टाइप के होंगे, आपकी बुक में पांच अनएम्प्लॉयमेंट के टाइप दिखाए गए हैं। हम जल्दी जल्दी इसको पढ़ लेते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ये अनएम्प्लॉयमेंट किन बेसिस पर, अ, डिस्कस किए गए हैं, डिवाइड किए गए हैं। ठीक है, चलिए देखिए, इसको ऐसे समझो आप, अनएम्प्लॉयमेंट किस किस टाइप से हो सकते हैं, क्या-क्या क्लासिफिकेशन हो सकता है। इसको डिटेल में समझने से पहले एक बार इनके नाम देखते हैं। फर्स्ट है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, दूसरा है सीजनल, तीसरा है स्ट्रक्चरल, चौथा है एजुकेशनल और फिफ्थ है टेक्निकल। इसको सिंपल फॉर्म में समझाऊं तो अगर किसी जॉब के अंदर नीड जितने लोगों की है उससे ज्यादा अगर अवेलेबल है तो हम क्या कर रहे हैं, एक तरीके से वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर रहे हैं। नीड है दस लोगों की, अवेलेबल है सौ, तो ऐसे में ये जो सौ लोग अवेलेबल हैं या सौ लोग जो काम कर रहे हैं वो अपना ह्यूमन क्वालिटी, अपनी एनर्जी, अपनी एफिशिएंसी वेस्ट कर रहे हैं। ऐसा माना जाता है कि दस आदमी भी वो काम कर सकते हैं, लेकिन उसी, उसी काम को करने के लिए सौ लोग वहां अवेलेबल हैं। सो ऐसे में क्या होगा, ये जो दस लोग हैं अपनी एफिशिएंसी जो है वो बर्बाद कर रहे हैं, तो इसको भी एक टाइप से अनएम्प्लॉयमेंट कहा गया है। क्या नाम दिया गया, डिस्गाइज्ड। दूसरा होता है सीजनल। एक सीजन तक आपने गेन किया, अर्न किया और दूसरे सीजन में आप, मतलब उसके जैसे ही सीजन ऑफ होता है तो आप बेरोजगार हो जाओगे। तो ऐसे कुछ लोग यहाँ बताए गए हैं जो सीजन, सीजन टू सीजन वर्क करते हैं। तो ऐसे में जो भी पर्सन सीजन के बाद में अगर कुछ जॉब नहीं कर पा रहा है, कुछ गेन नहीं कर पा रहा है, तो उसको सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट कहा गया है। नेक्स्ट है स्ट्रक्चरल। देखिए इसको दो तीन तरीके से आप समझ सकते हो। पहला है structural change. Structure of any company अगर वो अचानक से बदल जाए, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन अचानक से वो बदल जाता है तो उसको क्या कहा जाएगा? स्ट्रक्चरल। जैसे इमेजिन कीजिए एक कंपनी है, उसमें अचानक से घाटा लग गया, घाटा लगने के बाद सौ लोग वहां काम कर रहे थे, अब हमने पचास को हटा दिया, पचास लोग वहां हैं, कंपनी का स्ट्रक्चर बदला है, दैट इज वाई कुछ लोग अनएम्प्लॉयड हो गए हैं। एक ऐसा भी हो सकता है पहले सारा काम हाथों से होता था बट अचानक से मशीन ने उसकी जगह ले ली, तो जो भी लोग मशीन के कारण, मशीन के आ जाने के कारण जो लोग वहां से बेरोजगार हुए वो स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट में काउंट होंगे। नेक्स्ट आ जाता है एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट। आप किसी चीज की एजुकेशन आपने गेन की but you are not having that job जो कि उसके लेवल की हो, उसकी कैपेबिलिटी के हिसाब से हो, ठीक है। जितना आप पढ़े लिखे हैं, जितनी आपकी क्वालिफिकेशन है, जितना आपकी कैपेबिलिटीज हैं, उसके हिसाब से अगर आपको जॉब नहीं मिलती तब भी आप एक टाइप से क्या हैं, अनएम्प्लॉयड हैं, ठीक है। तो अनएम्प्लॉयमेंट एक तरह, एक तरीके से आप कह सकते हो कि if you are educated but you are not having according to you, आपके हिसाब की जो जॉब है वो नहीं मिले आपको, तो you are unemployed. And last है टेक्निकल अनएम्प्लॉयमेंट, जो आज बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है कि जिन लोगों के पास में technical now how they know कि कैसे आप टेक्निक्स क्या हैं, कैसे आप उसको यूज़ कर सकते हो, टेक्निकल वो काफ़ी अच्छे साउंडिंग है, तो ऐसे में अगर वो टेक्निकल साउंड है तो for sure they will get the jobs. But किसी को कंप्यूटर चलाना नहीं आता है, किसी को आज के हिसाब से जो नई टेक्नोलॉजी है वो उसके साथ नहीं चल पा रहा है, कॉप अप नहीं कर पा रहा है, तो ऐसे में वो लोग क्या हो जाते हैं, बेरोजगार हो जाते हैं। कंप्यूटर नहीं चलाना आ रहा है तो मैक्सिमम आजकल ऑफिस में काम जो होता है वो कंप्यूटर पे होता है। दिस इज हाउ कि टेक्निकल अनएम्प्लॉयमेंट आप देख सकते हो due to lack of technologies, जो लोग बेरोजगार हो जाएंगे तो उनको इसमें एड ऑन किया गया है। ये तो मैंने बता दिया आपको थोड़ा सा सिंपल में। अब इसको डिटेल में थोड़ी सी एक बार बात करते हैं, वन बाय वन इन सबको देख लेते हैं, फिर एक बार क्विक रिवीजन भी लेंगे। पहले देखते हैं डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। देखिए जस्ट मैंने आपको बताया एक ऐसी सिचुएशन जहां पे लोग काम करना चाह रहे हैं, जितने लोगों की जरूरत है उससे ज्यादा लोग अवेलेबल हैं, रिक्वायरमेंट से ज्यादा। The people who are actually engaged in such activities appear to be employed, दिखने में एम्प्लॉयड लगते हैं बट वो अनएम्प्लॉयड होते हैं, बट वो फुली एम्प्लॉयड नहीं होते। देखिए यहां पर एक एग्जांपल दिया गया है कि एक वन हेक्टेयर लैंड है जिसपे दस वर्कर्स की जरूरत है बट वहां पर पंद्रह वर्कर्स लगा रखे हैं। अब सोचो एक वन हेक्टेयर लैंड है, ठीक है ना, आपने कितना कितना लोग लगा दिया इस पे, टेन पीपल, रिक्वायर्ड टेन की थी बट आपने सोचा कि पंद्रह लोगों को लगा देते हैं, काम जल्दी हो जाएगा। साथ ही एक और प्रॉब्लम आ जाती है कि पांच लोग बेरोजगार हैं, सेम उसी रेट पर हैं, तो यहां पर काम कर लेंगे। समझ रहे हो बात? प्रॉब्लम क्या हुई है, वन हेक्टेयर से इसके ऊपर एक और रूफ थोड़ी बना लेंगे कि उस पर भी काम करने लग जाए हम, है तो वन हेक्टेयर लैंड ही ना। समझो ना बात कि एक आपके पास में परमानेंट और एक फिक्स प्लेस है जिसपे आप वर्क कर सकते हो, उसमें एफिशिएंसी और नीड है लगभग दस लोगों की, but there There are 15 person who are doing work over that, उसमें 15 लोग काम कर रहे हैं, तो ऐसा थोड़ी होगा कि 1 हेक्टेयर से और ज्यादा हो जाएगी चीजें, वो नहीं हो सकती। तो यही चीज इसने कही कि जितने लोगों की रिक्वायरमेंट है उससे ज्यादा अगर काम करने लग जाते हैं तो एक बार दिखने में तो लगता है कि दे आर एम्प्लॉयड, बट वो फुली एम्प्लॉयड नहीं होते। हम क्या कर रहे हैं, 5 लोग यहाँ पर डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट के शिकार हैं, 5 लोगों की एफिशिएंसी बर्बाद हो रही है। शायद अगर उनको हम कहीं और वहाँ से हटा करके कुछ और काम करने को देंगे तो कहीं ना कहीं उनकी एफिशिएंसी काम में आएगी और जीडीपी में भी डायरेक्टली वो पार्टिसिपेट करने लग जाएँगे, सपोर्ट मिलेगा। देखिए अगर आप इस केस में सरप्लस जो वर्कर्स हैं उनको हटा भी देते हो, देते हो तो ऐसे में प्रोडक्शन पे कोई भी, कोई भी नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। मतलब 5 लोग एवे ही उसके अंदर जुड़े हुए हैं। तो समझने वाली बात है, ऐसी कंडीशन जिसमें लोगों की ज़रूरत जितनी है उससे ज़्यादा अगर अवेलेबल होते हैं तो ऐसे में वो लोग seems to be employed but they are not fully employed. ऐसे में वेस्टेज होता है, ठीक है, किसका, कैपेबिलिटीज का, क्वालिफिकेशंस का, तो अनएम्प्लॉयड कहलाते हैं। आ जाइए नेक्स्ट कैटेगरी पर, नेक्स्ट अनएम्प्लॉयमेंट टाइप पर। मैंने आपको बताया सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट। तो जैसा आप जानते हो कि यहाँ पर हमारे 3 सीजन है, रबी सीजन है, खरीफ सीजन है और जायद सीजन है। इन ये देखने को मिलता है एग्रीकल्चर में। अच्छा ये भी चीज मैं आपको बताऊँ, ये भी अनएम्प्लॉयमेंट सबसे ज्यादा कहाँ देखने को मिलता है, एग्रीकल्चर सेक्टर में। हमारे यहाँ पर मैक्सिमम जो प्रॉब्लम है वो एग्रीकल्चर सेक्टर के साथ जुड़ी हुई है, because each and every one was not willing to, और उनके पास इतनी एजुकेशन भी नहीं होती। कई बार ऐसा भी होता है कि लैक ऑफ एजुकेशन, उनके पास कोई काम ही नहीं है तो क्या करेंगे, चलो खेत में ही चलते हैं। तो ऐसी चीज यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है कि एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर लैक ऑफ डिफरेंट थिंग्स होने के कारण वो लोग अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं। तो ऐसे में दूसरा पॉइंट भी देख रहे हैं हम, दूसरे पॉइंट में भी बताया सीजनल। तो सीजनल में मैंने आपको बताया रबी, खरीफ एंड जायद, जो भी सीजन्स होते हैं उन सीजन के अंदर वो हार्वेस्ट कर लेते हैं, and then after, uh, due to some things, जैसे ही हार्वेस्टिंग सीजन खत्म होता है वो अनएम्प्लॉयड हो जाता है, उनके पास कोई, uh, टाइम ही नहीं होता। या एक ही टाइप की, सोचो कोई रबी सीजन के अंदर ही क्रॉपिंग कर रहा है, कोई खरीफ में ही कर रहा है, तो ऐसे में केवल एक ही सीजन के लिए वो क्या होते हैं, एम्प्लॉयड होते हैं। बाकी पूरे टाइम, पूरे टाइम मतलब पूरे एक साल जो रिमेनिंग टाइम है, दोनों रिमेनिंग सीजन्स में वो बेरोजगार रहते हैं। कुछ ऐसे हैं जो राखी मेकिंग का काम करते हैं, कुछ पटाखे बनाने का काम करते हैं, कुछ पतंग का काम करते हैं, या ये जो भी सीजन वाइज जो भी चीजें आती हैं उनका काम करते हैं। बाकी के टाइम वो क्या होते हैं, बेरोजगार रहते हैं। होपफुली समझ में आ गया होगा, ये तो सिंपल सा ही है। देखो दो तीन चीजें इसमें और बताई गई हैं। कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं इस तरह की चीजों के लिए कि lack of small scale and cottage industries in rural areas. अब प्रॉब्लम क्या है, आपने एक खेती कर ली, मैंने बताया ना ये वाली चीज भी मैक्सिमम एग्रीकल्चर सेक्टर में देखने को मिलती है। तो एक सीजन तो आपने हार्वेस्ट कर लिया, but what else you can do now. अब आपके पास में ना तो कोई इंडस्ट्री है जिसमें आप उस चीज को कन्वर्ट करके कोई सब प्रोडक्ट बना सको, तो आप कुछ कर ही नहीं सकते हो। आप मल्टीपल क्रॉपिंग नहीं कर सकते हो, आप सीजन वाइज क्रॉपिंग नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि आपको या तो हो सकता है पता नहीं हो, या फिर हो सकता है कि आप में इतनी कैपेबिलिटीज ना हो, या हो सकता है आपका जो खेत है वो उस चीज को एडॉप्ट नहीं करता हो, ठीक है।
साथ ही कॉमर्शलाइजेशन नहीं है एग्रीकल्चर में, कि आपने जो भी चीज़ ग्रो की है, आपने जैसे ये मतलब ये मान लो आप कि आपने वीट उगाया, अब वीट उगा कर क्या किया, पूरे साल उसको स्टोर कर लिया कि भैया ठीक है अपने खाने जितना तो हो गया, जो सरप्लस हुआ उसको बेच दिया और अपने पास में कुछ पैसा भी आ गया, अब अपन कुछ नहीं करेंगे। ऐसे में क्या होगा कि अगर एग्रीकल्चर सेक्टर में कॉमर्शलाइजेशन हो जाता तो no doubt we got some good, अच्छा एक हैंडसम अमाउंट हमें मिल जाता, सो दैट वी कैन, हम उसको कहीं ना कहीं यूटिलाइज करते, लोगों को मोटिवेशन मिलता कि हमें सीजनल हार्वेस्ट करनी चाहिए, हमें सीजनल एक कोई काम नहीं करना है, हमें उसके अलावा भी दूसरे सीजन्स में भी अपने एफर्ट्स डालने हैं और अपनी जो इनकम है उसको हमें मल्टीप्लाई करना है। सो ऐसे में ये सारी चीज़ें, अ, वहाँ गाँव में नहीं मिलती हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत कमियाँ हैं, सो दैट जो लोग इससे जुड़े हुए हैं वो एक सीजन काम करते हैं, बाकी सीजन में अनएम्प्लॉयड रहते हैं, इससे उनकी कैपेबिलिटीज कहीं ना कहीं वेस्ट हो रही होती है। That is why we have add on in unemployment. देखिए भैया नेक्स्ट है स्ट्रक्चरल। स्ट्रक्चरल मैंने आपको जस्ट अभी बताया कि इंडिया के अंदर जो वर्किंग फोर्स है वो बहुत बड़ी है। ऐसे में क्या होता है, हर कोई काम करना चाहता है। मैक्सिमम हमारे यहाँ जो लोग हैं, मैक्सिमम जो लोग हैं जिनके अंदर एजुकेशन उन्होंने उतनी गेन नहीं करी जितनी एटलीस्ट उनको मिलनी चाहिए थी, तो या तो वो काम करते हैं as a labour work. But condition क्या है, स्ट्रक्चर में लगातार बदलाव आते जा रहे हैं, लोग अनएम्प्लॉयड ज़्यादा हैं, तो ऐसे में क्या करते हैं वो एज अ लेबर काम करने को भी रेडी होते हैं। तो जितनी डिमांड है, डिमांड जितनी है सप्लाई उससे भी ज़्यादा है। अल्टीमेटली डिमांड क्या हो गई, कम होने लग गई, क्योंकि सप्लाई ज़्यादा हो रही है। और तुम जानते हो कि डिमांड एंड सप्लाई के बीच में काफ़ी अच्छा रिलेशन होता है, ये इक्वल होने चाहिए, तब तो कोई दिक्कत नहीं होती। डिमांड कम हो रही है, सप्लाई बढ़ रही है, लेबर ज़्यादा हो रहे हैं, उनकी डिमांड है ही नहीं, तो अल्टीमेटली जो ये लोग होंगे वो क्या करने लग जाएंगे, कुछ लोग तो ऐसे बोलेंगे कम में ही काम कर लेंगे हम, हमारे को रख लो। तो ऐसी कंडीशन में स्ट्रक्चर अब क्या करेंगे, जैसे इमेजिन कीजिए सौ की जरूरत है, सौ मिल गए हमें, काफ़ी कंपटीशन था तो कम रेट में मिल गए। अब कंपनी ओनर जो होगा वो ये सोचेगा कि यार सौ भी क्यों दूं मैं, क्योंकि एक बार एक मशीन में वन टाइम इन्वेस्टमेंट है और मेरा सारा काम हो जाएगा और कभी शिकायत भी नहीं सुनने को मिलेगी। तो ऐसे में क्या होता है, स्ट्रक्चर में लगातार बदलाव होता जाता है, स्ट्रक्चर में लगातार बदलाव होता जाता है और लोग अनएम्प्लॉयड होते जाते हैं। मैंने आपको कहा ना, कई बार तो ऐसे भी होता है कि एक कंपनी जो है वो पूरी की पूरी कंपनी बंद हो जाती है। कई बार कंपनी बंद हो गई अचानक से, प्रॉफिट गेन नहीं हुआ, इन्वेस्टमेंट नहीं आया, तो ऐसे में कोई कंपनी अगर बंद हो जाती है, कंपनी के बंद होने के कारण जितने भी लोग उसमें काम कर रहे थे वो सारे के सारे क्या हो गए, अनएम्प्लॉयड हो गए। तो ये भी चीज़ मान सकते हो आप कि कोई ऑफिस वगैरह है, कोई फैक्ट्री वगैरह है, अगर वो बंद हो जाती है तो लोग उसमें काम करने वाले अनएम्प्लॉयड हो जाएंगे, तो वो भी स्ट्रक्चर का पार्ट होगा। स्ट्रक्चर मतलब कोई भी ऐसा एलिमेंट, कोई भी ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जो कहीं ना कहीं लोगों को या तो हटा रहा है या फिर लोग उससे हटने को मजबूर हैं। तो अगर कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसा हुआ है तो उसको स्ट्रक्चर में काउंट किया जाएगा। ठीक है, देखिए कॉजेज क्या हो सकते हैं इस तरह के अनएम्प्लॉयमेंट के, कि यहां पर कैपिटल की कमी होती है। ऑफकोर्स जब नीड है, ज़रूरत है हमें तो कैपिटल हमें नहीं मिल रही है। रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं होते कि उसको वापस से रीजनरेट कर सके। Utilization under utilization of natural resources अब आप ऐसे भी समझो कि कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जो इंडस्ट्रीज़ पूरी तरीके से नेचुरल रिसोर्सेज पे डिपेंडेंट है। अब नेचुरल रिसोर्सेज लगातार कम होते जा रहे हैं, ठीक है? जैसे माइनिंग हो क्वेरिंग हो या फिर कोई भी कोई भी चीज़ जो हम नेचुरल रिसोर्सेज से गेन कर रहे हैं तो ऐसे में ये कम होते जा रहे हैं तो ऑफकोर्स जो लोग इनसे एम्प्लॉयड हैं, वो लोग भी अंडर एम्प्लॉयड हो जाएँगे अनएम्प्लॉयड हो जाएँगे, ठीक है? और वर्कर्स बहुत ज़्यादा है, तुम जानते हो कि डिमांड से ज़्यादा वर्कर्स अवेलेबल हैं तो भी जॉब इनकी जाएगी। तो इंडियन इकोनॉमी के अंदर इस तरह का स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट देखने को मिलता है बार बार बहुत ज़्यादा। इसमें आप ये भी मान सकते हो ना कि टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी के अवेलेबिलिटी से या टेक्नोलॉजी की कमी के कारण भी ये सारी चीज़ें होती हैं। तो स्ट्रक्चर में बदलाव होना किसी कंपनी का, उसको इसमें ऐड ऑन किया गया है। नेक्स्ट टाइप देखते हैं, बहुत ही सिंपल है नेक्स्ट टाइप भी। एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट मैंने आपको बता दिया। याद करो इसके पहले वाले लेक्चर को, जब हमने एजुकेशन के ऊपर एक बहुत बड़ा लेक्चर दिया था कि एजुकेशन किस तरह से क्वालिफिकेशन और क्वालिटी इंप्रूव करता है एक आम पॉपुलेशन की और कैसे उसे कन्वर्ट करता है ह्यूमन रिसोर्स में, वो सारा हमने देखा था। इसी को ऐसे समझते हैं कि जो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट है वो क्या है। तो अगर आप एजुकेशन को हर जगह आपने फैला दिया, इकोनॉमी के अंदर एजुकेशन आ गई, तो ऐसे में क्या होगा, ज़्यादा एजुकेटेड लोग भी कहीं ना कहीं अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर देते हैं कि इंडिया के अंदर जो अनएम्प्लॉयड एजुकेटेड पीपल हैं वो आज तो एक बहुत ही कॉमन फिनोमिना बन चुका है। इंडिया एजुकेटेड जो पीपल हैं उनको जॉब देने में कहीं ना कहीं फेल हो गया है, ठीक है। जितने लेवल पे हर साल जितने लोग ग्रेजुएट हो रहे हैं, जितने लोग पढ़ रहे हैं, जितने नई नई डिग्रीज, नई नई कोर्स, नई नई स्किल्स वो गेन कर रहे हैं, उसके रेशियो में उनको जॉब्स नहीं मिल रही है। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि कुछ ऐसी सिचुएशन है कि जहाँ पे या तो मैन पावर कुछ सेक्टर्स में सरप्लस है या कुछ सेक्टर्स में उनके पास में मैन पावर है ही नहीं। जैसे आप एग्रीकल्चर में देखेंगे तो आज का जो लोग, आज के जो लोग हैं ना, एग्रीकल्चर सेक्टर में केवल वही व्यक्ति है जो लोग पढ़े लिखे नहीं है। जबकि पता है होता क्या है और होना क्या चाहिए कि जितने भी लोग पढ़े लिखे हैं एटलीस्ट उनके पास में अगर वो अपनी नॉलेज को, अपनी स्किल्स को, अपनी नई नई टेक्नोलॉजीज को एग्रीकल्चर सेक्टर में लेकर जाएँ तो कहीं ना कहीं उससे प्रोडक्टिविटी को हम काफ़ी बढ़ा सकते हैं। आप जानते भी हो कि एग्रीकल्चर सेक्टर जो है, no doubt that sector gives us, क्या कर रहा है हमें, हमारे को केवल जीडीपी में पार्टिसिपेशन दे रहा है पंद्रह परसेंट के आसपास, तेरह से पंद्रह परसेंट। और कितने लोग लगे हुए हैं, हमारी half of the population agriculture sector पे डिपेंडेंट है। तो सोचो ना कि पॉपुलेशन तो लगभग आधे से ज्यादा उसमें जुड़ी हुई है, बट प्रोडक्टिविटी हमारी कितनी है, प्रोडक्टिविटी तेरह से पंद्रह परसेंट के आसपास है जीडीपी में। तो इसने कहा कि अगर ऐसे लोग जो स्किल्ड हैं अगर वो ज्वाइन कर लेंगे इस सेक्टर को तो कहीं ना कहीं ये भी इंप्रूव हो जाएगा।
टेक्नोलॉजी इसमें आ जाएगी तो जो अननेसेसरी लोग इसमें जुड़े हुए हैं वो लोग भी हट जाएंगे। तो कुल मिला के बात तो इतनी सी ही है कि अगर आपने एजुकेशन दी है तो वो एजुकेशन प्रोडक्टिव होनी चाहिए। आप ऐसी एजुकेशन लोगों को मत दो जो एजुकेट होने के बावजूद भी बेरोजगार रहे। ऐसी एजुकेशन लोगों को मिलनी चाहिए जिससे कि वो लाइवलीहुड अपना गेन कर सके। इसलिए तो आजकल स्किल डेवलपमेंट पे काम किया जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर जो एजुकेशन है वो हमारी इकोनॉमी के अकॉर्डिंग लोगों के लिए जॉब क्रिएट नहीं कर पा रही है। यहाँ पे बैलेंस नहीं बन पा रहा है एजुकेशन पॉलिसीज़ के बीच में और हमारी नीड्स के बीच में। हमारी इकोनॉमी को किन चीज़ों की नीड है और हमारी एजुकेशन पॉलिसी क्या करके दे रही है, इन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं जो रिलेशन है ना वो नहीं बन पा रहा है। आप में से बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन करते हैं कि सर हमें टेंथ तक एसएसटी क्यों पढ़ाई जा रही है या हमें मैथ्स क्यों पढ़ाई जा रही है। कुछ को तो मैथ का फोबिया होता है, किसी को एसएसटी से फोबिया होता है और कुछ दूसरे सब्जेक्ट वाले भी होते हैं। पता है प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है कि आप लोग इसको सीखने के लिए नहीं पढ़ रहे हो। वही थ्री इडियट्स वाली कहानी आ जाएगी मुझे याद कि आप सीखने के लिए नहीं पढ़ रहे हो। इससे क्या होता है, इससे जो आपके अंदर प्रोडक्टिविटीज होनी चाहिए, गेन और ग्रो, वो चीज़ें नहीं होती है। आप केवल उसको पास होने के लिए पढ़ते हो, आप न्यू लर्निंग से आपके दिमाग में चीज़ें नहीं आती। तो ऐसे में क्या होगा, आप पढ़ भी लोगे तो केवल एक मार्कशीट में नंबर आ जाएंगे आपके पास, बट आप उसको यूटिलाइज नहीं कर पाओगे कहीं, ठीक है। तो ऐसे में यही चीज़ें हैं सारी। आपने शायद आपने भी बोला होगा या सुना होगा, और कहीं ना कहीं मैं भी इस बात में बिलीव करता हूँ कि आपको वो चीज़ें पढ़ानी चाहिए जो चीज़ें कहीं ना कहीं आपको जॉब दे फ्यूचर में या आपके इंटरेस्ट से रिलेटेड हो, ठीक है। उन चीज़ों को जिसमें आपका इंटरेस्ट जिन चीज़ों के साथ नहीं है तो शायद उसको हमें एक साइड कर देना चाहिए। तो ऐसा ही है यहाँ पर कि हमें मैन पावर की ज़रूरत है कुछ सर्टेन कैटेगरीज में, लेकिन दूसरी कैटेगरीज में जहाँ पर वो ओवरली हमारे पास अवेलेबल हैं उसको हमें कम कैसे करना है, ये क्वेश्चन बड़ा बना हुआ है।